गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम बाइनरी ऑपरेशन द्विधारी संक्रिया के बारे में अध्ययन करेंगे। हम पहले भी इसके बारे में अध्ययन कर चुके हैं। आज हम फिर से इसका रिवीजन करेंगे और कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन के साथ इसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि द्विधारी संक्रिया बाइनरी ऑपरेशन किसे कहते हैं। हमने एक समुच्चय ए लेकर चलते हैं, उसमें एक ऑपरेशन संक्रिया यूज कर रहे हैं स्टार, और इसके एक या दो अवयवों के बीच में हमने एक संक्रिया का उपयोग किया और हमको जो नया अवयव प्राप्त होता है, यदि वह अवयव ए का अवयव हो तो वह संक्रिया द्विधारी संक्रिया होगी। तो हमने यहाँ पर समुच्चय आर, आर समुच्चय क्या कहलाता है? वास्तविक संख्या, वास्तविक संख्याएँ। ठीक है, अब हमने दो अवयव आर के लेके चले, इसका मतलब क्या होता है कि ए और बी वास्तविक संख्याएँ हैं। हमने संक्रिया यूज करी, संक्रिया ने ऑपरेशन, संक्रिया कौन सी यूज करा? प्लस। तो हम देखते हैं कि A plus B, A plus B यानी दो वास्तविक संख्याएँ, उनका योग भी एक वास्तविक संख्या होगा। इसका मतलब क्या होता है? यह भी आर में है। अब यदि हमने संक्रिया गुणा यूज करते हैं मान लो, तो क्या हो जाएगा? ए गुणित बी। तो दो संख्याएँ वास्तविक संख्याएँ हैं, यदि उनका गुणा करते हैं तो वह भी वास्तविक संख्या होती है। कहते हैं यह किसमें बिलोंग करेगा? आर में। इसका मतलब यहां पर क्या हो गया कि योग संक्रिया आर में बाइनरी ऑपरेशन है। इसी प्रकार गुणा के लिए भी गुणन भी बाइनरी ऑपरेशन है। अब हम देखते हैं माइनस, अगली संख्या यूज करते हैं माइनस। तो दो वास्तविक संख्या को घटाने पर भी वास्तविक संख्या आता है। यह है ना माइनस जो है ऋण संख्या, ऋण घटाना भी द्विधारी संक्रिया है। अब हम अगली संख्या भाग के बारे में देखते हैं। संक्रिया भाग, कौन सी संख्या यूज कर रहे हैं? भाग। तो यदि हमने दो संख्या ए और बी आर के लेके चलते हैं, तो ए में बी का भाग देने पर क्या आएगा? ये वास्तविक संख्या होगी, लेकिन यदि बी ज़ीरो है, कितना हो जाएगा? ए बटे ज़ीरो, कितना हो जाएगा? इन्फिनिटी। और ये इन्फिनिटी जो होता है वो वास्तविक संख्या नहीं है। तो वास्तविक संख्या में यदि ज़ीरो अवयव भी है शामिल तो भाग संक्रिया जो है द्विधारी संक्रिया नहीं होगी। और यदि हम ऐसी वास्तविक संख्या लेके चलें जिसमें ज़ीरो ना शामिल हो तो वह भाग के सापेक्ष भी द्विधारी संक्रिया होगी। तो दोनों केस ध्यान रखना, यहाँ पर यह जो ज़ीरो है वो एक अपवादक के रूप में यूज़ हो रहा है। अब हम अगला क्वेश्चन लेके चलते हैं। यहाँ पर हमने समुच्चय एन लेके चल रहे हैं। एन क्या कहलाता है? प्राकृतिक संख्या का समुच्चय है। प्राकृतिक संख्या का समुच्चय। तो हम देखते हैं कि दो संख्याएँ प्राकृतिक लेके चल रहे हैं, तो क्या होगा? दोनों का योग भी प्राकृतिक संख्या होगा, यानी योग जो है एन में बाइनरी है। अब हम गुणा के लिए देखते हैं कि यदि ए और बी दो प्राकृतिक संख्या है तो उनका गुणनफल भी प्राकृतिक संख्या होगा, यानी गुणा भी बाइनरी ऑपरेशन है। अब हम घटाना देखते हैं, संक्रिया कौन सी यूज़ करें? घटाना, माइनस के लिए। अब हम इसके लिए चेक करेंगे कि ए और बी यदि प्राकृतिक संख्या है तो यदि हम ए माइनस बी लेते हैं तो ए माइनस बी वह ज़रूरी नहीं है प्राकृतिक संख्या है। इसका उदाहरण देखेंगे, यदि हमने तीन में से पांच को घटाया, तीन और पांच दो प्राकृतिक संख्या है, तीन में से पांच को घटाया कितना आया? माइनस दो। यह प्राकृतिक संख्या नहीं है। इसका मतलब जो ऋण का जो संक्रिया है वो प्राकृतिक संख्या के समुच्चय के लिए द्विधारी संक्रिया नहीं है। इसी प्रकार हम संक्रिया भाग यूज करें तो तीन में पांच का भाग दे दिया तो यह प्राकृतिक संख्या नहीं है। तो इसलिए भाग के भाग भी जो है प्राकृतिक संख्याओं के लिए द्विधारी संक्रिया नहीं है। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। हम इसमें ये देख रहे हैं कि क्रम विनिमेय क्रम विनिमय का नियम क्या होता है? यहाँ परिभाषा लिखा है कि हमने दो संख्याओं के बीच में संक्रिया का उपयोग किया और संख्याओं में क्रम बदल दिया तो मान जो है बराबर होंगे। ठीक है, तो आप इसमें एक उदाहरण लिखा है, उदाहरण देखेंगे कि प्लस और गुणा क्रम विनिमय का नियम पालन करते हैं लेकिन ऋण नहीं करता। जैसे इसका उदाहरण क्या है कि यदि हमने तीन और पांच दो वास्तविक संख्या लेके चल रहे हैं और अगर हम तीन में से पांच को घटा दें और पांच में से तीन को घटा दें, ये दोनों बराबर नहीं है। इसका मतलब यह क्रम विनिमय का नियम लागू नहीं करता। इसी प्रकार भाग तीन में पांच का भाग दे दें और पांच में तीन का भाग दे दें, यह भी बराबर नहीं है। तो ऋण का चिन्ह और भाग का चिन्ह क्रम विनिमय का नियम नहीं होते, यह इसमें हमने दिखा दिया। इसी प्रकार इस उदाहरण में देखेंगे, एक हम संक्रिया दर्शाई गई है ए स्टार बी बराबर ए प्लस टू बी, यह भी क्रम विनिमय का नियम नहीं होता है, क्योंकि हम यहाँ देखते हैं अगला उदाहरण में ए स्टार बी बराबर ए प्लस टू बी और बी स्टार ए बराबर बी प्लस टू ए, और ये संख्या बराबर नहीं है, तो यह भी क्रम विनिमय का नियम पालन नहीं करता। तो हमने ये दोनों एग्जाम्पल जो है सॉल्व करके दिखा दिए, इसको अच्छे से नोट्स बना ले। और अब हम अगले आर्टिकल पे आते हैं। अब हम आते हैं साहचर्य का नियम। साहचर्य का नियम क्या होता है? साहचर्य के नियम के लिए हमको A star B star C बराबर A star B star C ये हमको दर्शाना है। यदि ये दोनों लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हैं तो वो साहचर्य का नियम पालन करेंगे। तो हमने यहाँ पर जो उदाहरण लेके चल रहे हैं उसमें तीन संख्या लेके चल रहे हैं, आठ, पाँच और तीन, ये वास्तविक संख्या है। और हम देखते हैं कि आठ माइनस पाँच माइनस तीन किसके बराबर आ जाएगा? आठ में से पाँच गए, तीन माइनस तीन बराबर जीरो, और आठ माइनस पाँच माइनस तीन कितना हो जाएगा? आठ माइनस दो बराबर छः। तो इसका मतलब जो है कि यह जो है बराबर नहीं है, आठ माइनस पाँच माइनस तीन बराबर आठ माइनस पाँच माइनस तीन, ये बराबर नहीं है। यानी कि यह साहचर्य का ऋण चिन्ह जो है साहचर्य का नियम का पालन नहीं करता। इसी प्रकार भाग के लिए भी आप देखेंगे यह साहचर्य का नियम का पालन नहीं करता है। अब हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं।
तत्समक आइडेंटिटी, आइडेंटिटी। तो किसी भी संक्रिया के लिए आइडेंटिटी क्या होती है कि वो अगर हमने आइडेंटिटी ई मान लिया तो उसको हम ए के साथ ऑपरेट करते हैं तो हमको वही ए अवयव प्राप्त होता है। तो हम योग के लिए देखते हैं, योग के लिए, योग के लिए ए में कौन सी संख्या को जोड़ें तो हमको ए प्राप्त हो, तो यहाँ जीरो आएगा। जीरो को हम ए में ऐड करते हैं तो हमको ए मिला, मिलता है, इसीलिए योग की तत्समक क्या हो जाएगा, योग के सापेक्ष तत्समक क्या होगा, जीरो। इसी प्रकार गुणा के लिए देखते हैं, गुणा में ए में क्या गुणा करें कि हमको वापस ए मिल जाए, तो स्पष्ट है कि एक, इसलिए गुणा के लिए तत्समक आइडेंटिटी क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी। तो अलग-अलग संक्रियाएँ अलग-अलग ऑपरेशन के लिए आइडेंटिटी एलिमेंट अलग-अलग होता है। तो इस तरह से आप जो भी ऑपरेशन यूज करेंगे उनके लिए आपको सबको चेक करना है। आगे हम इसके और भी क्वेश्चन कराएँगे। अब हम अगले आर्टिकल पर आते हैं, व्युत्क्रम। व्युत्क्रम क्या होता है कि व्युत्क्रमणीय, जैसे हम योग के लिए देखते हैं, ए में क्या गुणा करें कि हमको गुणन की आइडेंटिटी प्राप्त हो जाए। ए क्या है, गुणन की आइडेंटिटी है। तो ए में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि हमको एक प्राप्त हो, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर one by A, one by A का मल्टीप्लाई करने से हमको एक प्राप्त होता है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, ए का व्युत्क्रम हो जाएगा वन बाई ए है। इसी प्रकार ये हमने ये, यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिए गुणन के लिए। अब हम योग के लिए चेक करते हैं। योग के लिए ए में हम क्या ऐड करें जिससे हमको इसकी योग की आइडेंटिटी जीरो प्राप्त हो। जीरो क्या है, योग की आइडेंटिटी।
तो बताइए ए में क्या ऐड करेंगे जिससे ज़ीरो प्राप्त होगा? माइनस ए। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ए का योग के सापेक्ष व्युत्क्रम माइनस ए, और यहाँ पर ए का यहाँ पर गुणन के सापेक्ष है जी, जी किसके सापेक्ष है? गुणन के सापेक्ष। ठीक है, तो सभी बच्चे व्युत्क्रम कैसे निकालते हैं वो समझ गए होंगे। अब हम आपको होमवर्क में कुछ क्वेश्चंस दे रहे हैं, ये आपको बच्चों को सभी को करके आना है। ये प्रश्नावली एक दशमलव चार का प्रश्न नंबर एक है, इसमें क्वेश्चन है, इसमें ऑपरेशन दिए हुए हैं। इन ऑपरेशन में कौन से बाइनरी ऑपरेशन है और कौन से बाइनरी ऑपरेशन नहीं है वो हमको हल करके दिखाएँगे। क्वेश्चन नंबर दो है, इसमें हमको कौन सी संक्रियाएँ क्रमविनिमय और साहचर्य है और कौन से क्रमविनिमय और साहचर्य नहीं है वो आपको हल करके नोट्स को हमको ग्रुप में चेक कराएँगे। तो इसके आगे का क्वेश्चन ये है, इसको भी नोट कर लीजिए। ये क्वेश्चन है, सभी बच्चे नोट कर लें और इसको हल करें। Thank you.